एक भी नदी का नाम शबनम, शबाना, रुखसाना नहीं रख पाए क्योंकि आदिकाल से गंगा यमिना नर्मदा जैसी अनेको नदिया है एक भी परवत का नाम अब तो सलीम नहीं रख पाए क्योंकि आदिकाल से हिमाले नील गिरी जैसे अनेको परवत है पीपल, बर्गर जैसे अनेको पेड़ों के नाम उर्दू में क्यों नहीं तुलसी, अर्जुन, पलाश जैसे अनेको पौधों के नाम उर्दू में क्यों नहीं आयुवेद की दवा सबको चाहिए पर ये वेद नाम हिंदी में क्यों उर्दू में क्यों नहीं एक भी सागर का नाम रहीं अक्बर नहीं रख पाए क्योंकि आदिकाल से प्रशान्द महा सागर जैसे अनेकों सागर है चारों दिशाओं के नाम उर्दू में क्यों नहीं है औशदी, रामबान ही क्यों होती है अल्लाबान, येशुवान क्यों नहीं क्योंकि मुगलों ने केवल मंदिर तोड़के मस्जिदें और गाउं शेहर के नाम बदले है नदिया, परवतों, समुद्र के नाम बदलना भूल गए यही सनातन सकते है